नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। sachin pilot और ashok gehlot के बीच में जो कड़वाहट चल रही है, उस कड़वाहट के ऊपर अंकुश लगा पाना इस वक्त कांग्रेस के लिए बेहद मुश्किल होता जा रहा है। कांग्रेस अपनी तरफ से पूरी पूरी कोशिश कर रहे है, चाहे वो राहुल गांधी हो, मल्लिकार्जुन खड़गे हो, हर कोई अपनी तरफ से कोशिश कर रहा है, बावजूद उसके जो है इन दोनों के बीच की कड़वाहट को हटा पाना दोनों में से किसी के लिए भी आसान नहीं हो रहा है। एक तरफ जहां हम ये देख रहे थे कि sachin pilot और ashok gehlot की दूरियों को कम करवाने के लिए जब राजस्थान में ये यात्रा पहुंची थी तो वहां पर जो है सभी के साथ, आदिवासियों के साथ डांस करवा करके, हाथ से हाथ मिलवा करके जो है पूरी कोशिश की गई, लेकिन चारों तरफ से की गई कोशिश भी जो है वो नाकाम रही। उसके बाद हम ये देख रहे हैं कि हर तस्वीर में जो है sachin pilot यहाँ पर जो है राहुल गांधी के साथ ज़्यादा नजर आ रही है, यानी कि सिर्फ राजस्थान भर ही हमने देखा कि ashok gehlot के साथ वो थे, लेकिन अभी तक जितने राज्यों से वो होकर के गुजरे उनमें से ज़्यादातर राज्यों में जो है sachin pilot अशोक यहाँ पर जो है, अ, यहाँ राहुल गांधी के साथ कदम से कदम मिलाते हुए चल रहे थे। और इस साथ में चलने की प्रक्रिया को देख करके ये बात बिल्कुल स्पष्ट हो जाती है कि यहाँ पर आने वाले समय में जो है sachin pilot के लिए राहुल गांधी का जो रुख है वो बेहद नर्म रहने वाला है। देखिए, फिलहाल ये तस्वीर जो है हम पंजाब की आपको दिखा रहे हैं। पंजाब में आप देख सकते हैं कि कैसे जो है राहुल गांधी वहाँ कोशिश कर रहे हैं कि आम आदमी पार्टी की जो पकड़ है उसको ढीली की जा सके और वहाँ पर अपनी पैठ बना सके, और पंजाब में जो अंतरकलह की स्थिति कांग्रेस के अंदर बनी थी उस अंतरकलह की स्थिति को जो है सुधार करके आगे अपने कदम रखे और उसके बाद जो है पूरा मामला सुलटा करके जो है वहां पर एक बार फिर से जीत की तैयारी करे। तो दूसरी तरफ यहाँ देखा जा रहा है कि 2023 के अंत में राजस्थान की बागडोर आखिरकार वो किसके हाथ में देंगे, उस पर अभी भी वो कोई निष्कर्ष नहीं निकाल पाए हैं। लेकिन जिस तरीके से sachin pilot इस वक्त पंजाब में भी उनके साथ मौजूद है, उस सियासी तस्वीर को देख करके मायने तो यही निकाले जा रहे हैं कि इस बार 2023 का जो है जो चुनाव होगा उस चुनाव में हाई कमान के तौर पर जो है राजस्थान में इस बार sachin pilot नजर आ सकते हैं। क्योंकि देखिए गहलोत खेमे के साथ में जो है यहाँ पर 36 का आंकड़ा बनने वाली स्थिति जो है वो ज़रूर हमने सोनिया गांधी के साथ देखी है, राहुल गांधी के साथ देखी है, मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ देखी है। हर तरफ से जब वो बगावती रुख में आ गए थे, जिस रूप को देख करके जो है sachin pilot से सबका मोह भंग हुआ था, उसी रूप में जब ashok gehlot दिखाई दिए तो यहाँ पर उनसे भी उनका मन जो है सबका भंग हो गया। अब यहाँ पर आप ये चीज़ समझ सकते हैं कि जब इस सियासी बवाल के बीच में इतना सब कुछ हो रहा था तो जाहिर सी बात है कि उनकी तरफ से जो है ये मुद्दा अब इस ओर भी जा चुका है कि इस बार का जो चुनाव होगा उस चुनाव में हाईकमान के चेहरे के ऊपर जो है मोहर लगना तो तय है, लेकिन वो चेहरा शायद sachin pilot का होगा। इस पूरे मुद्दे को सुनने के बाद अब आप लोग के क्या तर्क है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news।